इस बात से शुरुआत करना बेहतर रहेगा कि नीतीश जी के समाज सुधार अभियान में समाज कितना होता है इसकी जांच होनी चाहिए। जैसे लालू यादव के चारा घोटाले की जांच हुई, उसी तरीके से इस बात पर गौर करना चाहिए कि जब nitish kumar किसी जिले में जाकर समाज सुधार अभियान यात्रा चला रहे होते हैं तो क्या समाज वहां पहुंच पाता है। और इसी के साथ आपको आज हम बता देते हैं कि जब ये वीडियो शूट हो रहा है तो नीतीश जी भागलपुर में पहुंच चुके होंगे और वहां पर वो आज समाज सुधार अभियान के तहत भाषण देंगे और जीविका दीदियों को संबोधित करेंगे। उसी जीविका दीदी को बुलाया गया है जिनका दोनों कोरोना का टीका लग चुका है और कहा जा रहा है कि भागलपुर और बांका के 1500 जीविका दीदियों को इनवाइट किया गया है। और आज से जो कोरोना आने के चलते समाज सुधार अभियान रोक दिया गया था, वो समाज सुधार अभियान आज से शुरू हो रहा है और पहला पड़ाव आज भागलपुर और उसके साथ बांका जिला भी है। अब नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम prashant rai है, आप janta junction देख रहे हैं।
लेटेस्ट और ठोस फर्नीचर खरीदना हुआ आसान अफजल फर्नीचर से। यहाँ आपको मात्र चौंतीस हजार पाँच सौ में पूरा फर्नीचर सेट मिलेगा। स्टोर स्थित है मुजफ्फरपुर के नरसंदा चौक पर। ऑर्डर करने के लिए अभी संपर्क करें nine nine three one four eight five four three seven पर।
भागलपुर से बहुत खबरें आती रहती हैं। एक बार नीतीश जी ने कहा था कि आप लोग ये बताइए कि कौन शराब बेच रहा है। महिला ने शराब बेचने वाले का नाम बताया उसी भागलपुर से और उसको मार दिया गया। और आज जब नीतीश जी मंच पर खड़े होकर ये बताएंगे कि समाज सुधार यात्रा के तहत वो बाल विवाह, दहेज और शराबबंदी जैसे मुद्दों पर लोगों को जागरूक करने के लिए जिला जिला घूम रहे हैं, तो उनकी पुलिसिया फौज कहां सोई हुई है कि उनको पता नहीं चलता कि कोई आदमी जब बताता है कि फलना जगह शराब मिल रहा है तो उसको नहीं पकड़ना चाहिए। खबर तो बहुत सिंपल सा ये है कि nitish kumar का समाज सुधार अभियान यात्रा आज से शुरू हो रहा है और nitish kumar जिले जिले जाकर मंच पर चढ़कर लोगों को संबोधित करेंगे और ये बताएंगे कि दहेज लेना बुरा बात है, बाल विवाह नहीं करना चाहिए, शराब पीना गलत बात है और इस सबसे हम बिल्कुल सहमत हैं। लेकिन मेरे पास सवाल है, सवाल यह है कि समाज सुधार अभियान में पहला शब्द समाज आपके मंच के जो नीचे हुए वहां मौजूद क्यों नहीं रहता है? सवाल ये कि आप पुलिसिया फौज को क्यों लगा देते हैं कि आपको कोई आवेदन देने मुजफ्फरपुर में जा रहा था तो वहां पर आप पिछली बार जो आखिरी बार 29 दिसंबर 2021 को आपने समाज सुधार यात्रा मुजफ्फरपुर में किया था तो वहां मीडिया वालों पर भड़क कर आपने यह कहा था कि आप लोगों को समाज सुधार अभियान से नफरत है क्या? हम तो कोशिश कर रहे हैं सब कुछ ठीक करने का। बाकी जब कोरोना आया था तो समाज सुधार अभियान को रोक दिया गया था और अभी अब इसकी शुरुआत की जा रही है और पहला पड़ाव भागलपुर और बांका है और यहां पर वहां की जीविका दीदी शामिल होंगी। nitish kumar जी उनसे हालचाल जानेंगे और इस बात की मुहिम चलाएंगे कि बाल विवाह, दहेज और शराबबंदी के खिलाफ आप सब लोग उठकर आइए और समाज का साथ दीजिए और हम सब मिलकर इस कुरीति को खत्म करने का प्रयास करेंगे। नीतीश जी आज जो भागलपुर बांका का जो समाज सुधार अभियान कर लेंगे तो उसके बाद 27 फरवरी को वो पटना और नालंदा में करेंगे सभा, 5 मार्च को वो पूर्णिया में करेंगे, 6 मार्च को वो मधेपुरा में करेंगे। 5 मार्च को जो पूर्णिया में उनका कार्यक्रम होगा समाज सुधार यात्रा का, उसमें कटिहार, अररिया और किशनगंज जिला के लोग भी शामिल होंगे। लोग बोलकर हम गलती कर रहे हैं, वहां की जीविका दीदियां शामिल होंगी। और जो 6 मार्च को मधेपुरा में समाज सुधार अभियान चलेगा, वहां पर सहरसा और सुपौल की जीविका दीदी शामिल होंगी। मुजफ्फरपुर में आखिरी समाज सुधार अभियान का जो मार्च था, रैली कह लीजिए आप, वो आयोजित किया गया था और वहां पर बहुत गड़बड़ झाला हो गया था। एक आदमी जाकर नीतीश जी को आवेदन देना चाह रहा था और उसके बाद नीतीश जी के सुरक्षा कर्मियों ने उस व्यक्ति को रोक लिया और उसके बाद वहां हो हल्ला होने लगा और कुछ लोग प्रदर्शन करने लगे। जब लोग प्रदर्शन करने लगे तो मीडिया वालों ने जाकर उनको कवर करने का प्रयास किया और इसी पर नीतीश जी भड़क गए। उन्होंने कहा कि आप लोगों को लगता है समाज सुधार अभियान से नफरत है। nitish kumar जी जिले जिले घूमने जाते हैं और लोगों को कहते हैं कि आप लोग दहेज, बाल विवाह और शराबबंदी के खिलाफ आवाज उठाइए, अगर कोई ऐसा गलत काम करता है तो हमको आकर बताइए। नीतीश जी ने खुले मंच से यह भी कहा है कि हम उसी की शादी में जाएंगे जो अपने शादी के कार्ड पर यह छपवाएगा कि हम अपनी शादी में दहेज नहीं ले रहे हैं। इन सबसे हम ये समझ सकते हैं कि nitish kumar जी गांधी जी की राह पर चल रहे हैं और जिले जिले जाकर Bihar के लोगों को जागरूक करने का काम कर रहे हैं कि आपको दहेज नहीं लेना चाहिए, आपको बाल विवाह नहीं करनी चाहिए, आपको शराब नहीं पीनी चाहिए। और इसी के विपरीत जब हम खबरें चलाते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि शराबबंदी बिल्कुल नाम भर का है, हर जगह शराब मिल रहा है, पीने वाले पी रहे हैं और पकड़े वो मिडिल क्लास लोग जा रहे हैं जो चंद पैसों के लिए ये काम कर रहे हैं। कोई बड़ा माफिया आज तक पकड़ा नहीं गया है। किसी भी आप बहुत बड़े नेता को और मंत्री को जो नीचे से सह दे रहा है इन सब चीजों को, उसको आप गिरफ्तार नहीं कर रहे हैं। और समाज सुधार अभियान के नाम पर जो भाषणबाजी आप जाकर हर जिला में कर रहे हैं, अगर उसको ग्राउंड पर चरितार्थ आप कर देते तो हमें लगता कि समाज सुधार अभियान बिल्कुल सही हो रहा है। बाकी समाज सुधार अभियान Bihar के हर जिले में हो चुका है। जो जिला बचा हुआ है, पूर्णिया, मधेपुरा, किशनगंज, अररिया, पटना, नालंदा, वहां आगे आने वाले डेट तारीख पर हो जाएगा। 27 मार्च को पटना में होगा, 5 मार्च को पूर्णिया में होगा और 6 मार्च को मधेपुरा में होगा। और वहां के जो अगल बगल के जिले के लोग हैं वो भी उसमें शामिल हो सकते हैं। और लोग को हम बार बार बोल रहे हैं, फिर गलती हो जा रहा है हमसे, लोग वहां शामिल नहीं होगा, वहां जीविका दीदियां शामिल होंगी, वहां किसी भी आम व्यक्ति को घुसने की इजाजत नहीं होती है। और nitish kumar जी ये प्रयास कर रहे हैं कि बिना समाज को बुलाए हम समाज को सुधारने का काम करेंगे। बाकी कोरोना के चलते जब वो रुका था तो आज की बड़ी खबर यही है कि आज से nitish kumar अपने ड्रीम प्रोजेक्ट samaaj sudhar yaatra पे निकल चुके हैं और जो उनका उसके अंदर का ड्रीम है वो ये है कि लोगों को वो शराब के प्रति जागरूक करें और शराब पीने से रोक लें। बाकी इस पर कोई भी खबर आएगी तो आपको हम अपडेट करेंगे। मेरा नाम prashant rai है, आप janta junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।